हेलो फ्रेंद्स वेलकम टू माई चैनल ये हमारा लेक्चन नबर 14 है मैडुवल हिस्ट्री का तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं गुलाम बंस के सासक रुकुनुद्दीन फिरोश सा के बारे में जिनका शाशनकावल केवल एक वर्सी रहता है कब तो 1236 इस्वी में या श्रमची राजमंस के थें या कुत्विदिन एबक के पुत्र थें इधर देखिए सन 1236 इस्वी में एल्टूत मिस ने अपनी मित्यू के पर भी अपनी योग पुत्री राजिया को अपने उत्राविकारी के रूप में नियुक्ति की गोश्णा कर दी थी क्योंकि बड़े पुत्र नासरुद्दी महमुद के मित्यू सन 1229 इस्वी में हो गए थी दोस्तो मतलब इल्टूतमिस जब जिन्दा थें तब उन्होंने अपनी उत्राविकारी का पद अपनी पुत्री राजिया सुल्तान को सौप दिया था क्योंकि उनका बड़ा पुत्र नासरुद्दीन महमुद के मित्यू हो गए थी और जो इनका छोटा पुत्र था वो अयोग था यानि उसके अंदर काबलियत नहीं थी उत्राविकारी बनने के लिए इसलिए उन्होंने अपनी पुत्री राजिया सुल्तान को उत्तराविकारी के पद सौप दिया था परन्तु एक समस्या खड़ी हो गए क्या तो इल्टूत्मिस की मित्यू के बाद उसके दूसरे पुत्र रुकुनुद्दीन फिरोसा जो की आयोग्षा चकता जिसके अंदर काबलियत नहीं थी वह गद्दी पर बैठता है लेकिन उसके गद्दी पर बैठते ही समराज में चारों तरफ विद्रो फैल फैल गया क्योंकि वह गलत था वह अयोग था अतर वह जबदस्ती विद्रो को दबाने के लिए दिल्ली से बहा जाता है और रजिय सुल्टान ने इस परस्तिती का लाब उटाते हुए लाल वस्त्र पहन कर जन्ता के सामने अपने वास्तिविक उत्तराधिकारी होने की बात कही जन्ता वा अमीरों के समर्थन से वा दिल्ली की गद्धी पर बैटी अंत्ता फिरोसा के वापस लोटते ही फिरोसा को बंदी ग्रह में डाल दिया गया इस तरह रुकनुद्दीन फिरोसा का अध्याय खत्म होता है दोस्तो अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा शियर करिएगा और कमेंट के माद्यम से जरूर बताएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलेगा धन्यवाद